श्री स्वामी नारायन भगवान नी जै अक्षर पुर्षोतम महराज नी जै गुणातितानन्द स्वामी महराज नी जै भगज जी महराज नी जै शास्त्री जी महराज नी जै योगी जी महराज नी जै प्रमुक स्वामी महराज नी जै महंत्य स्वामी महराज नी जै प्रमुक स्वामी महराज नी जै प्रमुक स्वामी महराज नी जै शताब्दी महुत्सव नी जै श्रिमत भागवतना प्रथम सकंधना अंतीम भागनी अंदर परिक्षित राजानी कथा आवेचे परिक्षित राजा वनमा मुरुगया करवा गया अने एमने तरस लागी ठाक लागयो भूख लागी स्थान शोत्ता था के कोई जिग्याई थी मने कोई आश्रे मली जाए अने वक्ते दूर थी हमने एक आश्रम देखायो आश्रम मा प्रवेश करयो ए वक्ते शमिक रुशी पोते परमात्माना ध्यानमा एकाग्र थाईने मगन थाया था आजू बाजू कोई हतो नहीं परिक्षित ने एक बाजू भूख तरस अने था कतो तो बिजी बाजू भी अपेक्षा पन हती के हुँ आश्रम मा आवेवचु तो मारो कोई आदर सतकार थाई पन कोई ए एमनों आदर सतकार करयो नहीं रुशी तो ध्यान मा था परिक्षित ने कुरोध आव्यो त्या एक मरेलो साप पड़ियो तो दनुष्णी अनि थी ए सापने उठावी ने शमिक रुशी ना गळामा नाखी दिदो औने गुसामा ने गुसामा परिक्षित नाथी निकले गयो थोड़ी वार थाई अने शमिक रुशी नो नानकडो पुत्र शुरूंगी एते आव्यो जोई के मारा पिता ना गळानी अंदर कोईके मरेलो साप नाखी ने मारा पिता शुरूंगी नो अपमान कर्यू छे रुशी तो हजू पन ध्यान मा आता पन शुरूंगी ने बहुच दुख थयू एटले ए वखते शुरूंगी एकदम गुसामा आवी आने बोल्या के जेने मारा पितानू आवो अपमान कर्यू छे साथ दिवस ने अंदर तक्षक सर्पना दंश्थी एनू मृत्यू थाओ आब आजू परिक्षित ने समाचार मल्या के साथ दिवस मा मारू मृत्यू थावानू छे तो परिक्षित ए वात ने सवली लिदी राज्य जन्मे जईने स्वपी दिदू पोताना पूत्र ने आने पोते विचार कर्यों के साथ दिवस मारी पासे छे हुँ एव कईू काम करी लों के जेती मारू जीवन सार्थक थी जए गंगा नदीना तड़ पर गया त्या महान रुशियोंने मल्या शुक्नेव जी पन एवखते त्या पदार्या एवखते परिक्षिते शुक्नेव जीने प्रश्न पूछो के जेनो अंतकाल नजीक होई अ एवा मनुष्य एव कईू काम करी लेव जुए के जेती एनो जीवन सार्थक थायू छे एवो एन अनुभव थाई आ प्रश्न समग्र मानव जात माटेनों छे जीवन तो बधाज जीवे छे मृत्यू तो बधाज पामे छे पन मृत्यू पाम ता पहला जीवन सफ़ थायू सार्थक थायू एवो अनुभव थायू एवो शु करी लेव शुक्नेव जीए जे उपनेशाप्यानों आरंब करता पहली जवात करी छे जन्म लाबह परह पुनसाम अन्ते नारायन स्मृति हीू आ जन्म धारन करेऊ छे न मोटा मोटो लाब एटलो छे के बदू करी करीने एतावान सांख्य योगाभ्याम स्वधर्म परी निष्ठया अपने गिनान शिखिये स्वधर्मनू पालन करिये योग साधिये गमेते करिये पन करी करीने छेल्ले आटलूज करवानू छे भगवान मा अपनू मान रहे अन्य मगवान मा मन रहू एले जीवन सार्थक थेग् खुब धन कमावा थी, जीवन मा सार्थक्ता नथी आवती, खुब सत्ता प्राप्त करया पची पण, जीवन मा सार्थक्ता नथी आवती, पण जारे भगवान मा मन लागे चे, त्यारे जीवन सार्थक थाई चे, आपने बदा भगत चीए, अने आपना मन मा पणे अभिलाश परणतु व्यावहार नी जवाबदारियो एनी वच्चे आपने केवी रिते भगवान मा सतत मन राखी शक्ये। परण दिवस्त रम्यान एक घड़ी बे घड़ी अमुक समय वो होई के जारे बद्धुज भूली जई आने आपने भगवान मही थई जिये। भजन करी शक्ये ए माटे आपने त्या आपना महापुरुष होए आपना गुरुवर्य होए आपने आहनिक ने भेट आपी छे। जेमके आपने सवारसांज आरती करिये छे। आहनिक छे। एवीज रिते आपने नित्य पूजा ने भेट भगवान स्वामी नारायन आपी छे। आ नित्य पूजा ए भगवान साथे नू आपनू कनेक्षन छे। दिवस्तों आई के ओ समय छे के जे समय आपने परस्नली भगवान साथे और आपना गुरु साथे रोज मली शक्ये। स्वामी नारायन भगवान ना वकत ने अंदर कुंडल गाम मा अमरा पटगेर नामना भगत रेता था। अवे एकवारेव बन्यू के रातनों समय तो अने ए पोते खाटलाम सूता था फळियामा अने उंगूडी गई। अने पढ़कु फेरवता फेरवता बोलवा मने स्वामी नारायन स्वामी नारायन स्वामी नारायन ये वकत श्रीजी महाराज गरडामा विराज मानता। अचानक महाराज उबा थे गया अने गरडा थी निकलया कुंडल जवा माटे। मजल कापीने महाराज अमरा पटगर ना घरे पहुंचया। एमना घर ना बारना खखडावया। अरधी रातरे बारनु खखडियो एटले अमरा पटगर जागया। अत्यारे कोण हशे। एमने बारनु खोलिय। तो सामे साक्षात स्वामी नारें भगवान उपाता एक दम आनन्द पन थयो आश्चरिय पन थयो कि महराज अत्यारे अचानक जान तो करवी थी महराजी कहूँ कि एमा सु जान करवानी तू आमने बोलाओ तो तो एटले आम आवी गया एटले अमरा पटगर ने आश्चरिय थुए कि महराज में क्यारे आपने बोलावया महराज क्यों कि महराज तमें स्वामी नारें स्वामी नारें वो बोलता ताने एवखते अमने क्यों तेका अरे महराज मने तो हेवा पड़िया छे स्वामिनारानं स्वामिनारानं बोलवाना तो महाराजे कहुँ के अमरा अमने पण एवा हेवा पड़िया छे जdoes अमने याद करें तेहां में पोहुंची जीए छे आपने जारे साच्चा रदेद्थी याद करिये त्यार आपनी बूजानी अंदर भगवान पोते साक्षात पदा रेचे आपनी वचन छे महराजे कहू कि आमने एवा हेवा पड़ा छे जे आमने संभारे त्यां आमें पोचे जी ये छे एब बिरुद श्रीजी महराजे आने आपनी गुरू परंपराए आज सुधी साच्वूँचे एक वखत प्रमुक्सामी महराज नैरोबी थी विदाई लेवान आता एवखत त्याना हरीबक्त हर्शत बाईये प्रमुक्सामी महराज ने कहू प्रमुक्सामी महराज जावाज सामबली आने पच्छी जाने वचन आपताव एम कहू कि अमें क्या दूर जी ये छे तमें जहारे संभारो त्यारे आवीन उभार रही है अने दर्शन आपिये पच्छी दूर कें मनाई आयमनू वचन छे आपने जहारे पणें आवीन संभारी है चे साचा रदे थी त्यारे आवीन उभार है चे 2004 साल मा जहरे प्रमुक स्वामी माहराज अमेरिका पदा रहा ए वखते त्या ओर्लांडो नी अंदर एक शिबीर नू आयोजन थे उतू लबग चार हजार जितला बाल बालिका किशोर किशोरी युवक युगतियो ते एकत्र थेया था सुन्दर शिबीर नू आयोजन थे उतू ये बदाने समावा माटे ते और्लांडो नी अंदर एक होटल भाड़े राखवा मावी थी आवे जे होटल नी अंदर बदाज शिबीर आर्थियो ना उतारा हता सभानी व्यवस्ता हती बोजन नी व्यवस्ता हती बद्दूज एक जिग्या ये आठलू मोटू उभू करवान होतो एटला आखी होटल भाड़े करवान में थी हवे एना माटे आपना एक हरीबग्त कमल भाई एमने सेवा सोपा मावी थी के होटल नी कमपनी साथे डील करवान होतो तो कमल भाई नो परिचे बापा पासे अपायो शिबीर पूरी थे गया पच्छी अने कईू के स्वामी आ हरीबग्त तेबू सारी सेवा करी एमने घणा लामबा समय सुधी आजे होटल नी कमपनी हती एना जुदा जुदा जे मेनेजरों होई एनी साथे बारगेनें करी ने एने समझावी ने बहुज राजबी भाव नी अंदर आ होटल भाड़े करी आपी अन आपनों घणों खर्चो बचो ए वकते कमल भाई उबा थे इने प्रमुकसामी माराद ने करू के बापा आम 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 एक काहीं करू न थी मारे तो जारे जारे कोईने मलवा जवानू था या काम प्रसंगे तो ए दिवसे उँँ सवार नी अंदर भूजा मा आपने प्रार्थना करतो तो क्या जे आ व्यक्तिने मलवानू छे तो आप एना मा प्रवेश कर जो आने काम थाई जाई भी कुरूपा कर जो आने मने वा अनुबो था तो तो के मारू काम थाई ज़तू तो आ सामलीने प्रमुक स्वामी महराज पन अस्तास्ता बोला स्वामी के कहा तमारो टेलीफोन रोज आऊतो तो खरो प्रमुक्स्वामी महराज ए वातनू प्रमान आपिऊं के जारे आपने फूजानी अंदर प्रार्थना करिये त्यार ए टेलीफोन प्रमुक्स्वामी महराज उपाडे चे आने एनो जवाब आपे चे बिहजार नी अग्ज्यार नी साल मा एवु थायू के वक्ते प्रमुक्स्वामी महराज नी तब्यत नादूरस्त धवा मांडी ती एटले जे पहला जे वीरी ते व्यक्ति गतरी ते एक एक हरी भक्त ने बापा मलता ते वीरी ते मली नोता शकता ये उक्ते बापा मुंबई मा बिराज मनता तो मुंबई मा गुम्मट नीचे स्वामी श्री ठाकोर जीना दर्शन करवा माटे पदारे ते वकदे जे हरीबक्तो त्या दर्ष्रन करवा माटे आव्या होई बदा बेटा होई आने पच्छी एवी ते मुलाकात थती के कोई हरीबक्तो होई तो एनों कई परश्ण होई तो एनावती संतो बापा ने रजुवात करता आने स्वामी श्री दूर थी एमने द्रश्टी द्वारा आशीर्वा दापता ने कहीं कहवान होए तो केता पाण करा आवी दिते मुलाकातो थती एवखते अमेरिका ना चेरी हिल सेंटर ना हरी बक्त रोहीत बाई तया पदा राता तो एमने बापा सते जरा बोलवानी छूट एटले एमने स्वामी बापा ने करूँ के बापा क्या सुध्यावी तब्यत राक्वी छे आवे तमे तब्यत सारी क स्वामी महराज एवकते असवा लागया पण पछी स्वामी धिमेरी ना बोला कि अमे एन रोज मलिये छी पूजानी अंदर रोहीत बाई ने संतो एकिदू के बापा आवी बाद करेशे ए प्रसंतो पूरो थे यो वरस पछी जारे प्रमुक स्वामी महराज अम्दा वादन ने दरता अने वक्ते रोहीत बाईते आव्याता त्यारे अमने वाद करी कि एक वरस पेला बापा ये करू तू कि हूँर रोज पूजा मा वाद करू छू आने मने खरी-खरी अनुबह उठाई छे के मुँँ बापाने पूजा मा कई दो छू आने मारू काम थी जाई छे पूजा एक हाली आपना व्यावाहारी काम पूरा करवा माटे छे एवी वात नथी परन्तु हरी भक्तोंने अनुबह उचे के मा महराज स्वामी पधारे छे आपनी भक्ति अंगी कार करे छे आपनी वात साम्बले छे सारंपूर्णा एक संते महन स्वामी महराजने एक पत्र लख्यो आने पत्र मा एमने पोतानी भावनाओ जणावी दी सवामी आ पत्र मां मारे जे आपने केउल छे एमें लख्यू छे आप जवाब लख्वानुगस टोपण चालसे तो एमा घौनी बदी वात ऐमने लखी ती एमा एक वात एमने एवी लखीती के मारे केटली क्वखट आपने कोई वात करवानी होई तो दरवक्ते आपने मली शकातू नथी एटले पच्छी महारे जी आपने केवानू होई यहुँँ पूजा मा आपने कई दवचू अटली वाद आमने सेजे सेजे लखी थी महसामी महाराजे एपत्रवाँ चो एक जिग्या एसंतेव लख्यू तू के आपनू स्वरुक समझू एतो अमारी मुद्धी नी बाहर नी वाद चे आप कुरुपा करो तो जाप कौन चो यह में समझी शक्ये आव या पत्र महसामी महाराजे माँ चो एपत्र नो जवाब तो लखवानो नो तो परन्तू महसामी महाराजे एक आगल मां बे जिग्ये अंडरलाइन करी एमा एक जिग्या जे प्रश्ण पूछो तो के आपने अमारी केवा समझवा एतो आप समझाओ तो ज़ समझाओ तो एनी नी नीचे अंडरलाइन करी औन महान सामी महः면 जी नीचे ए लाइन खेचि औने खाली जिग्या माँ लखिऊ के श्रीजी ना डास परम एकांतिक संथ औने जी जिग्या आती के हुँ पूजा मा आपने प्रार्थना करू छो एने निचे अंडरलाइन करी अनपछी नीचे खाली जिग्यामा लख्यू के पूजामा प्रार्थना करो छो ते पहुचे छे आपने जे काई वाद पूजामा करिये छिए ते बद्धी महराज अने स्वामी ओते सामले छे एवु प्रमाण स्वायम स्वामी नारन भगवाने आपियू छे अने आपना गुनातित गुरु वर्य आपियू छे तो आ रिते नित्य पूजा एक एवी साधना छे जे माँ डाइरेक्ट औने दर्रोज भगवान औने संत साथे आपनू कनेक्षन थे जाई छे जोडान थे जाई छे आपना माटे तो आ नित्य पूजा ए स्वायम स्वामी नारन भगवाननों आदेश छे आगना छे शिक्षा पत्रीनी अंदर स्वामी नारन भगवानने कहू छे सत्संग दिक्षानी अंदर पन महांस्वामी महराजे एज आगना द्रडावता गयू छे के नित्य पूजा पूर्ण करीने पच्छिज पोतानू व्यावाहारिक काम एक कराई अने एटले आपने जुईये छिए के स्वामिनार्ण भगवानना वकत्ती मांडी आने आज सुधी हरी भक्तोना जीवननी अंदर आ नित्य पूजा माटे नी केवी परवत प्राई ध्रडिता जुआ मडे छे बोचासन्ना काशी दास भाई महरादना अननन्य भक्ताता ये पोते वेपार करता ताने एक वखते उथऊ थऊ के एक वेपार मां एमने कई खोट गई आने एने लिदे एमने अमुक रकमनू देवु थए गवु आवे देवु भरपाई करवा मां एमने वार लागी एटले जे लेणदारों हता एमने ए वकते सरकार मां फरियाद करी आने एने लिदे काशिदास मोटा ने जेलमा पूर्वा मावया जहां सुधी ए रकम चुकते न करे त्यां सुधी एमने जेलमा राखवाई वो ठराव थे होतो काशिदास मोटा तो जेल मा गया पन पूजा तो साथे लईने गया था आने पूजा करया वगर पाणी पन न पिवा यमने उ पक्को नियम हो तो पन पूजा करवा में टे स्नान करू उपडे हवे व्यवस साथो त्या जेल मा हती ने तो एमने वाद करी के मारववो नियम छे शर्वात मा तो त्यां जेल मा थी सहकार न प्राप्त थो पन पची जोईू क्या तो कशुखाता पिता न थी एटले एमने पुजातों करा वीज पडे और एनेने मादे स्नान करावू पडे तो स्नान करावा माटे यमने नदी यलेई जवा मावया सिपाईयों साथे गया नदी माँ डूपकी मारी आने जेवी यमने वात्तरक नदी माँ डूपकी मारी आने पोते बाहर निकला तो सिधा गटडा गेला नदी माँ थी बाहर निकला चमतकार थेओ आबाजू पेला सिपाईयोय राह जोई क्या पाणी मां डूबया तो बार केम ना निकला है देखायाद नहीं एम ने थयू के काशी दास भाई पाणी मां तणाई गया औने मृत्ति भामें एम करीने तो पाचा गया आबाजू घरडाने अंदर महराज पासे काशी दास पोच पेली बाजू जे लेणदारो हता एमने पना वातनी खबर पड़ी क्या ओच अमतकार थो छे एमने समझायू के काशी दास तो मोटा भक्त छे एमने पन सदबाव थो एमने पन देवा मात येमने मुक्त करी दीदा परन्तू एक भक्तनी ध्रड़ता के पूजा न थाई त्य तो भक्तो ना जिवन ने अंदर आवी ध्रड़ता आपने आज सुधी जोता आव्या छे पडूद्राना सन्निष्ट हरी बक्त मनुबाई ये पोते पोताना व्यवसायना काम प्रसंगे साउधी अरभ्या गया था अवे त्यानी सरकार ना नियम प्रमाने ये वक्षते चरा कड़क काई दाहता एटले त्यां जे कोई पन आव्या होई एमनी पासे कई मूर्ती होई भगवान ने कोई देवतानी तो त्याने त्याने जेने काडी-काडी ने फेकी देवाम आवती त्या एरपोर्ट पर अच केटलाक मजूरों पन एमनी साथे भारत थी त्या गया था आवे एमनी पासेजी केलेंडरों होई त्या देवी के देवता ओना कई फोटोग्राफ्स होई ए पन बदू उचकी उचकी ने त्या कच्रा पेटी में लोको नाखी देता था मनुभाई जोई का आग नाखी देछे एमनी बेगतपा स्वामावी नेमाथी पूझा काडवा मावी औने जेवी पेला ओफिसरे पूझा ली दी एटले तरतज मनुभाई ए पाची खेची औने पोटा नाखी सामुकी दी तो पेला ओफिसरे गिदू के शूर छे हमने मनुभाई के आतो ना जापू अवे ए समय जरा बोला चाली था ही पेला वीजा मजूरो ए मनुभाई ने समझावया के मनुभाई आलोको बहुश कड़क छे तमे मानी जाओ पर मनुभाई के के नी आतो ना छोड़ू ए वखते त्या उपरी ओफिसर ता ए आवी गया के मनुभाई के दू के जूओ तो मारा व्योसाई प्रसंग यहां गरावया चूँ आने आवता पेला के मने एवु केवाम नो तो आवियो के आवी मूर्तियों अमें एलाव नहीं करिये आतो अमारी प्रेयर छे ये तो अमारे करवीज पड़े तमे कदाश भारत आओ अने तम अमारी प्रातना करवा देवी जूए मनुभाई निवात ने वी धारी असर थाई तेला अफिसर पन खूश थाया अने चेक बार सुदी मुकवार आवा के चालो तमने कोई हरान ने करे हूं तमने मुकी जाओ छू तो धड़ता जो इने मदद करे मूरारी प्रसंग यहां ब बगवान राजी पन थाई चे आपना नाना नाना बालको थी मांडी आने वरुद्ध हरी बक्तो अशक्त हरी बक्तो गणी बक्तो बीमारी मां होई पान पूजानी दरडता न थी मुक्ता सूरत ने अंदर रवी नामना एक बालक नी वात चे बेहजार ने एकनी साल मा एक ब बोज कठन परिस्तित यती पने बालक नो पूजानो अनियम एने जरा पन डगवान अदिदो छेल्ला दिवसे पन एना मुरुत्यूने थोड़ा कल्लाको बाकी येता त्यारे पन एने खुबच द्रडता राकी डोक्तरोंनी नाच चता पन ए पलंग मांथी नीचे उतर्यो अने गुरू श्रीजी महराजने प्रमुक्सामी महराज मारी साथे चे और एज मने लेई जवाना चे तो एवी ध्रडता साथे ए जीवन ना छिल्ला श्वास सुधी भक्ति करतो रहू अने ए दिवसे एम बोलता बोलता ज एपोते दहम्मा पदा रहू तो आपड़ा सत्सं प्रमुक्सामी महराजे पन अटली बिमारी नी अंदर पन एमना जीवन ना छिल्ला दिवसो नी अंदर पन पोता नी पूजा एक्यारे ही छोड़ी नोती तो पूजा ए नित्य साधना नो आदेश चे आपड़ा माटे स्वामी नाराणी ये पूजा विदी नी एक विशेष्टा पन छे साधरन रिते जारे भगवान सम्मंदी कोई आराधना करवानी होई साधना करवानी होई त्यारे एना गणा बदांगो होई छे कोई ध्यान करे, कोई प्रार्टना करे, कोई मंतर जाप करे, कोई वली शास्त्र पठन करे, घणी बधी प्रकारे भगवान नी भक्ती थती होई छे पण स्वामिनान भगवाने जे पूजा विदी आपन ने आपी छे, विशेश्ता सुचे के एमा सर्वांग साधना आपी दी एकज पूजा नी अंदर, जेमके आपने पूजा शरू करिये तो आरंब जेनो तिलक अने चान लाती थाई छे, भायो तिलक चान लो करे, बेनो खा बखत चूँ, आपना सत्संग नी अंदर, कोई एवा हरी बखतो छे, के नासामा पोते वईग्नानिक तरीके काम करे छे, कोई एवा हरी बखत छे, चे पोते बहुज मोटा डक्टर छे, कोई के एवा छे, के जे रिस्ट्रिक लेवल ना जहज चे, मेजिस्ट्रेट छे, पूर्ण भुमिका आदा करेशे परन्तु ए बधानी वच्चे हुँ भगवान नो भक्त चुँ एवी पोतानी ओलक बतावामा ए शर्माता नती तो पूजानी शर्वात माज तिलक करीने आपने भगवान ना भक्त तरीकेनु आपनु गवरव एने ध्रण करियेशे आने त्य आमी महराजे पूजा विदी मा बतावाँ छे के तिलक चानलो करीने पची आत्म विचार करो परमात्मान महिमानों विचार करो तो आत्मा आने परमात्मानों विचार एक साधना छे जे पूजा मा एक अंग तरीके आवी जाई छे त्यार पची मांसी पूजा आवे छे तो ध्यान रूपी साधना प्रत्यक्ष भगवानना सोरूपनी ध्यान रूपजे साधना ए मांसी पुजानी अंदर आवी जाईचे त्यार पची मंत्र जाप आवेचे त्यार पची एक पगे उभारेने जरे आपने भगवाननी माला करीचे त्यारे तपश्चरिया तौपनी भा इकितली बदी प्रकार्नी भक्ती एक साथे एक पेकेज आवी जाएछे, के जहनी अंदर प्रार्थना पणावे जहनी अंदर मंत्रजाब पणावे जहनी अंदर आत्म विचार पणावे जहमा ध्यान पणावे जहमा प्रदक्षिना पणावे जहमा दंडवत पणावे आ बद तुझ एक साथे एक पुजा विदी नी अंदर 20 मिनिट नी अंदर के अ पूजा विदिनु स्वरूप एवो आप्यों के ये आपने पूतानी साथे राकिश रकिए घरमंदीर ने अंदर भगवाननी मुर्ती बदरावी होई त्यारो जारती थाई थार थाई इतो बराबर से परण पोतानी पूजा घरना जितल्या सब्यों होई बद्धाने व्यक्त अतिकत राखवानी होई महानस्वामी माराजे सत्संग निक्षा गरंतमा एवात लखी के स्वीय पूजा स्वतंत्रातु सर्वै रक्षा गुरुहे पूर्थक पोतानी पूजा ए दरेक व्यक्तिय स्वतंत्र पने राखवानी आने एटली पन स्पस्ता करी के जन्मनों साथ एवा पूजा गराहिया स्वसंत ते है के बालकनों जन्म थाई ए दिवस्ती एनी पूजा पोतानी स्वतंत्र राखवी ए पूजा आपड़े ज्या जिये तिया आपड़े साथे रे और रोज आपड़े एने पोतानी पूजा जाते करवानी होई एवी एक अदबुत विदी आने येनी विदी पन्मों कठीन ना होई आपड़े एने साच्वीनी राखी शक्ये मंत्र मूर्तियों खोलीन आपड़े आवान करिये आने पच्ची पाच्चा विसर्जन मंत्र थी आपड़े एनू पुनरा गमन मंत्र थी पाच्ची एने आपड़े संकेली पन ले तो बधी रीते आपणी सुविधा पन सचवाए और आपणी नित्य भक्ती पन थाए एउँ सरस आपणी नित्य पूजा रुपी साधन एश्री जी महाराज आपियुँचे अवे आजे नित्य पूजा एनी गुणवत्ता श्रेमा छे महांस्वामी महाराज घणिवकत पन बाहार जे आपणी पूजा विधी करी एनी गुणवत्ता शेना पर आदर राखेचे के तेते वस्तु करती वकते आपणी अंदर शुँच आलेचे तो केवी रीते आपणी पूजा करीए तो ए पूजा स्रेष्ट पूजा थाए कोई पन भक्तिनी अंदर जारे महिमा भले त्यारे ए भक्ति स्रेष्ट थाईचे कोई पन भक्तिनी अंदर जारे प्रेम भले त्यारे ए स्रेष्ट बनेचे आने कोई पन पूजानी अंदर जारे एकागरता जोडाए त्यारे ए भक्ती सार्थक बने चे महिमा प्रीती अन एकागरता तो पूजानी अंदर पन जारे आपने महिमा साथे जोडाए चे महिमा एटले आउं कोनी पूजा करू चू आने साथे साथे आउंजे पूजा करू तो जे भगवान नी पूजा करूँछे भगवान साक्षात सामे आवे ने बैठाचे एटले उब अगत्यनु काम अत्यारे करूँछे एवा महिमा साथे जारे आपने जुडाईए त्यारे आपने पूजानों आनंद विशेश आवेचे जारे आपने प्रीती साथे जुडाईए त्यारे आपने एनुँ सुख अधिकावेचे योगी जी महराज जारे इस्विशन ओगनी सोने ओगन साइट साइटनी सालमा आफरिकाना विचरण मा आता अने वक्ते सोल्सबरी नामना सेंटर मा गयाता तो ए सेंटर मा जश्बाई नामना एक युवान भक्त ए योगी जी महराज न संपर्क मा आवे आता एमना पिताश्री भारत मा सत्संग इयता पण जश्बाई ने टलो बदो सत्संग नो रंग नो तो एमने तो लाग युवा बदा पोटला ले नावी गया छे साधू महराजो तो के वो रस्त हो तो पड़तो एमा पण एमना पि पची सर के नजत आरे एक दिवसे उताई हो के योगी जी महराज नो जी उतारो तो तो त्या पोते सवार मा थोड़क वेला पोची गया आने योगी जी माज पूझा करता था आने एकला पूझा करता था आने एमने योगी जी महराज नी मस्ती जोई एमनो प्रेम जोई अगवान प्रत्यनों आने पोते एकदम स्थीर थे गया जश्वाई पोते योगना अभ्यासी आता पोते योगना वर्गो चलाव ताभीचाने योग शिखाव था परन्तु जे शांती एमने क्यारे नोती अनुभवी ए योगी जी माहराद नी पूझाना दर्शन करीने एमने लाग्यों कि आ पूरुष एकाई जुदो भगवाननों आनंद भोगवेचे औने ए वकद थे अनों रुपा अन्तर थे गयो औने एकदम योगीची बारादी साथे स्ने थे यो पाको सत्सन थे गयो तो जारे पूझा आपने करता होए त्यारे तल्लीन थाईने प्रेम महान सामी महाराज ने एकवारे वुझा आवा मायूतू कि अमे जरे पूझा करिये छे त्यारे अमने तो जाज-जातना बदा विचारो आवा मांडे छे पूझा नी अंदर तो ए माटे शू करू आ वर्षो पहला पूझा येलो प्रश्ण चे त्यर महान सामी महाराज जे प्रश्ण जवाब मां करूतू के मने तो एव कोई दिवस थतू नथी मने प्रश्ण नड़तो नथी मारा पर बापानी खुरूपा चे पन पछी पोते उपाई बतावे महान सामी महाराज के के हुझारे पूझा करवा बेसू त्यारे हुझा विचारू छे के मारे बिजू कोई काम बाकिज नथी आ एकज काम मारे करवानू छे आ सिवाई बद्धू थाई गयू छे बस मारे भगवान मारी पूझा मा आवया छे महारादने स्वामी आवया छे आने मारे एमनी साते रमवानू छे मारे एमनी साते आनंद करवानू छे ए सिवाई मारे बिजू कोई क काम बाकी नथी आ विचार जारेंगों करूछू तेर मने कोई बीजा विचारों आड़ा आवता नथी बीजू कोई कामज ए वकत आड़ू आवतू नथी सेकडों काम पेंडिंग पड़्या होई छता पन ए काम ने ए वकते साव भूलीज जवा ए महसमी मारज शिख्यू और विचीवा तेमने करी के जम शिवलाल सेट पूजा करवा माटे बेशता तेर बद्धू बाली देता था अंतरती बद्धू बाली देता था बोटाज शहर बलीगव घर बलीगव धंदो बलीगव देह बलीगव राख थाई गई हवे ध्यान करो एक उखत बद्धू राख स्वामी महराजे आपनने बताव्या तो नित्य पूजा ए महिमा थी प्रीती थी अने एकाग्रताती करिये तो आपनने इनो खरे खरो आनन्दावे छे आपूजा ये आपनो रोजनों अभ्यास चे आजे पूजा करिये एना करता काल वधारे सारी थाई ये आपनी साधना च कोई एक कलाकार ने पुछवा माव्यू के तमे आ रचना बनाओ छो अत्यार सुधी मा तो घणी बदी रचना होता में करी से तो तमारा जीवनी स्रेष्ठ रचना कई तो कलाकारे जवाब आपयो के हवे जे रचना हूं करवानों छू ए मारी स्रेष्ठ रचना अत्यार सुधी जेटली थाई एना करता वधारे सारी करवी ये आपनी साधना एम आपनने कोई पूछे कि तमारा जीवन मा अत्यार सुधी मा तमारी घणी बदकी वखत पूजा करी से पन तमारी स्रेष्ठ पूजा कई तो आपनी यू केवू जोए कि हवे पची हूं जे सारी पूजा मारे हवे करवीचे वीजे दिवसे एना गरदा पण सारी करवीचे एवी रिते जो आपडे महिमा प्रिती एकागरता नो सानुendo अपने भूजानी अंदर भगवान साथेन्उ सानिंत्य अंनुभूवानी अंदर दिन्दिन प्रत्य प्रगतिन अनुभूधाय आपड़े माहराज अने श्रीस्वामी नारायन भगवान जय झाल